प्रश्न अट्ठाईस, एक दुकानदार के पास 45 घड़ी खरीदने के लिए पूरी रकम है, जबकि एक घड़ी का मूल्य चार सौ सत्ताईस रुपया है। यदि वह एक सौ बाईस रुपया अधिक मूल्य वाला घड़ी खरीदना चाहे तो उतने ही रकम में वह कितनी घड़ियां खरीदेगा। तो इसमें हम सबसे पहले लिखेंगे माना कि माना कि एक्स वन बराबर पैंतालीस, माना कि एक्स वन बराबर पैंतालीस कॉमा वाई वन बराबर, तो पैंतालीस घड़ी खरीदने के लिए पूरी रकम है, जबकि एक घड़ी का मूल्य कितना है चार सौ सत्ताईस रुपया, चार सौ सत्ताईस रुपया। तो एक्स वन बराबर हम लिख देंगे पैंतालीस घड़ी और वाई वन बराबर चार सौ सत्ताईस रुपया, कॉमा देंगे फिर और यहाँ भी कॉमा देंगे। एक्स टू, एक्स टू बराबर लिख लेंगे, तो एक्स टू हमें निकालना है, यानी घड़ी निकालना है, कितनी घड़ियां खरीदेगा, यानी घड़ी निकालना है इसमें। और वाई टू बराबर लिख देंगे चार सौ सत्ताईस जोड़ एक सौ बाईस बराबर कितना हो जाएगा, सात दो नौ, दो दो चार, चार एक पाँच, पाँच सौ उनचास। तो पाँच सौ उनचास रुपया हम लिख देंगे। तो इसको हम, ये कैसे हो गया ये सब, तो देखिए कह रहा है पैंतालीस घड़ी खरीदने के लिए एक दुकानदार के पास पूरी रकम है और एक घड़ी का मूल्य चार सौ सत्ताईस रुपया है, ठीक है, यानी पैंतालीस घड़ी दुकानदार खरीद सकता है और एक घड़ी का मूल्य है चार सौ सत्ताईस रुपये, यानी उसके पास पैंतालीस घड़ी खरीदने का रकम है और प्रत्येक घड़ी का कीमत कितना है चार सौ सत्ताईस रुपया, ठीक है। तो इस तरह लिख लेंगे। तो अब कह रहा है कि यदि वह एक सौ बाईस रुपया अधिक मूल्य वाला घड़ी खरीदना चाहे तो उतने ही रकम में वह कितनी घड़ियां खरीदेगा। तो चार सौ सत्ताईस रुपया मूल्य है एक घड़ी का यहाँ पे। अब कह रहा है एक सौ बाईस रुपया अधिक मूल्य वाली घड़ी खरीदना चाहता है, तो चार सौ सत्ताईस में एक सौ बाईस जोड़ देंगे, तो अब वह पाँच सौ उनचास रुपया वाला घड़ी खरीदना चाहता है, ठीक है। तो पाँच सौ उनचास रुपया प्रत्येक घड़ी का कीमत हो गया। पहले कितना था चार सौ सत्ताईस रुपया प्रत्येक, यानी एक घड़ी का कीमत।
तो अब वह पाँच सौ उनचास रुपया वाला घड़ी खरीदना चाहता है उतना ही रकम में जितना रकम उसके पास है। तो इस तरह हम लिख लेंगे, यानी एक्स वन और एक्स टू में घड़ी लिखेंगे तो एक्स वन में पैंतालीस घड़ी और एक्स टू हमें निकालना है, और वाई वन में चार सौ सत्ताईस रुपया, यानी पैंतालीस घड़ी का उसके पास रकम है और प्रत्येक घड़ी का कीमत है चार सौ सत्ताईस रुपया। तो इस तरह लिख लेंगे एक्स वन और वाई वन करके। और पाँच सौ उनचास रुपया वाला घड़ी खरीदना चाहता है तो कितना घड़ी होगा, उतना ही रकम में जितना उसके पास है, और पाँच सौ उनचास रुपया वाला आप घड़ी खरीदना चाहता है यानी एक सौ बाईस रुपया ज़्यादा वाला, ठीक है। तो चार सौ सत्ताईस में एक सौ बाईस जोड़ देंगे तो कितना घड़ी होगा, यानी एक्स टू हमें निकालना है, तो उतना ही रकम में पाँच सौ उनचास रुपये वाला घड़ी कितना हो जाएगा, ठीक है। तो घड़ी की संख्या निकालना है, तो इस तरह हम इसको सबसे पहले लिख देंगे। अब देखिए, जब प्रत्येक घड़ी का कीमत है चार सौ सत्ताईस रुपया तो कितना घड़ी हो रहा है, पैंतालीस घड़ी। लेकिन जब प्रत्येक घड़ी का कीमत है पाँच सौ उनचास रुपया हो गया है, यानी यानी एक सौ बाईस रुपया अधिक हो गया है, तो घड़ी की संख्या तो कम जाएगा, यानी रुपया जब बढ़ रहा है और तो घड़ी का संख्या कमेगा, क्योंकि रकम तो उसके पास उतना ही है, बस घड़ी का कीमत बढ़ गया है यहाँ पे। तो ये व्युत्क्रम विचरण में है, ठीक है, क्योंकि एक एक बढ़ रहा है तो दूसरा कम रहा है, तो हम लिखेंगे यहाँ एक्स, यहाँ एक्स और वाई व्युत्क्रम विचरण में है। यहाँ एक्स और वाई व्युत्क्रम विचरण में है, मतलब एक्स बढ़ रहा है तो वाई कम रहा है, एक्स कम रहा है तो वाई बढ़ रहा है, ठीक है, यानी एक बढ़ रहा है तो एक कम रहा है, इसलिए व्युत्क्रम विचरण में है। क्योंकि एक घड़ी का अगर मूल्य बढ़ेगा तो घड़ी की संख्या में कमी आएगा, क्योंकि पैसा तो उसके पास बराबर है, यानी एक जैसा है, यानी रकम उसके पास उतना ही है। तो जब एक्स और वाई व्युत्क्रम विचरण में है तो इसका सूत्र क्या होता है, एक्स वन बाई वन बराबर एक्स टू बाई टू।
तो एक्स वन बाई वन बराबर एक्स टू बाई टू ये सूत्र है, यानी एक्स वन गुना बाई वन बराबर एक्स टू गुना बाई टू। तो एक्स वन कितना है, एक्स वन है पैंतालीस, बाई वन है चार सौ सत्ताईस, एक्स टू है, एक्स टू हमें निकालना है और वाई टू कितना है पाँच सौ उनचास। तो अब हम सभी का मान यहाँ पे रखेंगे। तो एक्स वन है पैंतालीस गुना बाई वन है चार सौ सत्ताईस, एक्स टू हमें निकालना है और बाई टू है पाँच सौ उनचास। अतः एक्स टू बराबर क्या हो जाएगा, पैंतालीस गुना चार सौ सत्ताईस बटा पाँच सौ उनचास। तो एक्स वन गुना बाई वन, तो देखिए पैंतालीस गुना चार सौ सत्ताईस बराबर एक्स टू गुना बाई टू, यानी एक्स टू गुना पाँच सौ उनचास रख देंगे, बाई टू की जगह पे पाँच सौ उनचास और एक्स वन के जगह पे पैंतालीस और बाई वन के जगह पे चार सौ सत्ताईस। तो एक्स टू पाँच सौ उनचास के साथ गुना में है बराबर के दायां तरफ, तो एक्स टू बराबर क्या हो जाएगा पैंतालीस गुना चार सौ सत्ताईस बटा पाँच सौ उनचास, यानी पाँच सौ उनचास, पाँच सौ उनचास जो है गुना में है एक्स टू के साथ, तो बराबर के बायां तरफ जाके भागा में हो जाएगा, यानी इस तरह से लिख लेंगे इसको। तो अब इसको हम काटेंगे, तो देखिए नौ से कट रहा है, नौ छक चौवन और नौ गुना एक यानी इकसठ नमा पाँच सौ उनचास और नौ पचे पैंतालीस। अब इकसठ से चार सौ सत्ताईस को काट देंगे, सात बार में कट रहा है, इकसठ गुना सात, देखिए सात गुना एक सात, सात छक बयालीस, यानी इकसठ से सात बार में चार सौ सत्ताईस कट जाएगा, तो कितना आया सात पचे पैंतीस, यानी इसका उत्तर हो जाएगा पैंतीस घड़ी। कि इसका उत्तर क्या हो जाएगा पैंतीस घड़ी। तो पैंतीस घड़ी वह खरीदेगा उतना ही रकम में, तो इसका मतलब हुआ कि पाँच सौ उनचास रुपया वाला घड़ी कितना घड़ी खरीदेगा, अगर रकम उसके पास उतना ही है तो पैंतीस घड़ी खरीदेगा। ठीक है, तो एक्स टू बराबर कितना आ गया पैंतीस। तो इस तरह हम प्रश्न अट्ठाईस हल करेंगे।
पानी नहीं छोड़ते। हाँ, पानी हाँ। हड्डी का पानी। ग्यारह बजे।